दोस्तों, shading और blending सीखने के लिए एक लिया पेंसिल और एक लिया पेपर स्टैम्प। तो यहाँ पर एक मछली बनाकर pencil practice और shading और blending practice करते हैं। तो चलिए मैं पहला स्टेप में एक लाइन खींच लेता हूँ जिसमें इस मछली की बाउंड्री लाइन बनाएंगे। तो मछली के बाउंड्री लाइन बनाने के लिए एक बार नहीं, दो बार नहीं, चार पांच बार आप इस तरह से बाउंड्री लाइन बनाने के लिए आप इस तरह से आकृतियाँ बनाकर सीख सकते हैं। ये practice के लिए काफ़ी बेटर आइडिया है, ताकि आपको लगेगा कि पहले जो आकृति बनाई वो कैसी है और चौथी या पांचवी आकृति बनाई वो कैसी है। ये चार पांच आकृतियों में आपको फ़र्क नज़र आएगा। जो ज़्यादा अच्छी आकृति बनेगी वहाँ पर आपकी अच्छी practice होता हुआ आपको नज़र आएगा। तो मैं ये जो आकृतियाँ बना रहा हूँ मछली की बाउंड्री लाइन बनाने के लिए, और बार-बार इस तरह से practice करने से एक समय ऐसा आएगा जब बिना अलाइनमेंट के, बिना मेजरमेंट के मछली के लिए आप बिल्कुल एक्यूरेट बाउंड्री लाइन बना पाएंगे। और जब बाउंड्री लाइन बनाना सीख जाएंगे उसके बाद में shading और blending सीखेंगे। तो यहाँ पे मैंने करीब ये पांचवी बाउंड्री लाइन बनाई है। और जैसे जैसे आप जो practice बढ़ती है तो आप उसके अंदर जो भी आइटम्स होते हैं उनको बढ़ाते रहिए। जैसे कि मैंने पहले मुंह बनाया था, फिर मैंने उसका जो पंख वगैरह दो बनाए, फिर तीसरे में और ज़्यादा बनाए, फिर लास्ट में और भी सारे पंख बनाए, पीछे पूंछ है, बीच में भी एक पंख पंख वगैरह, ये सब जितनी भी आइटम्स जो मछली में है उसके ऊपर जो दाग धब्बे हुए वगैरह वगैरह, ये सब एक के बाद एक अपन इस तरह से बना बना कर practice में ये सीख सकते हैं। उसके बाद में इन आकृतियों में से किसी एक को चुन लेते हैं जिसमें पेंसिल और पेपर स्टम्प के द्वारा shading और blending सीखेंगे और एक मछली बनाएंगे। तो चलिए मैं इसको ही चुन लेता हूँ। तो सीधा मैं इसको मुंह से स्टार्ट करता हूँ और इसका जो बाउंड्री लाइन की जो जो दोनों लाइन है ये बाउंड्री वाली, इनको काफ़ी गहरा कर देता हूँ। जो जितनी भी है सब मैंने जो आकृति बनाई है उनको काफ़ी गहरा बनाना है, shading करना है। Shading करने के लिए आप सीधे तौर पर आड़ी टेढ़ी लाइन नहीं खींचना है, कुछ भी आइटम बना करके ही pencil practice किया जाता है। तो shading के लिए देखिए आप, मैं जब भी बाउंड्री लाइन बना रहा हूँ तो पेंसिल को एक जगह पर रगड़ के फिर थोड़ा सा स्लाइड करके घसीटने की कोशिश करता हूँ। यहाँ जो भी मछली के ऊपर दाग धब्बे, आंखें है या फिर ये जिसको इसके ऊपर जो भी आकृति है उसको ही बना बना कर shading कर रहा हूँ। और इस तरह से बनाकर कोई भी आइटम बनाते हैं तो pencil practice भी हो जाती है और एक अच्छी ड्राइंग बनाना भी सीख जाता है। यहाँ पर दो ही तरह, दो ही आइटम है, एक तो shading और एक blending. ये दो ही तरीके यहाँ पे इस मछली के उपयोग में लूँगा मैं। और इसमें जो बनाने के लिए मटेरियल लिया है वो पेंसिल और पेपर स्टम्प, ज़रूरत पड़ने पर कॉटन या ब्रश का भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो आप देख सकते हैं मछली के ऊपर जो भी दाग धब्बे, आकृति, जो भी डिज़ाइन है इसके ऊपर का, उसके ऊपर ही पेंसिल चलाना है और पेंसिल को मीडियम प्रेशर देना है। मैंने पेंसिल ही मीडियम ले लिया है, मीडियम Charcoal pencil. अगर आप ग्रेफाइट से बना रहे हैं तो सिक्स बी या एट बी बनाना चाहिए, ताकि ज़्यादा लाइट भी नहीं है वो और ज़्यादा डार्क भी नहीं है। मीडियम पेंसिल लेना चाहिए। यहाँ पे भी देखिए एक जगह पर पेंसिल रखता हूँ, फिर स्लाइड करके इन पंखों का रूप देता हूँ और जो पंख वगैरह आदि बनते हैं तब ये मछली का एक आकृति, एक रूप ले लेता है, मछली के रूप में निखार आने लगता है। तो यहाँ पर मैं ये पेंसिल को shading करते हुए इस मछली को बनाकर मैं ड्राइंग को पूरा कर रहा हूँ। उसके बाद में एक पेपर स्टम्प लिया और इसका इस्तेमाल मैं blending के लिए करूँगा और प्रेशर वही मीडियम प्रेशर दूंगा। सबसे पहले किनारे किनारे वाले हिस्से को मैं इस पेपर स्टम्प से ब्लेंड करने की कोशिश करूँगा। किनारे वाले हिस्से को स्लाइड करते हुए बीच वाले हिस्से की तरफ बढ़ने की कोशिश करता हूँ। किनारे किनारे वाले हिस्से में थोड़ा सा गहरापन आएगा तो मछली को एक रियलिटी रूप में देख सकते हैं। आप रियलिटी रूप देने के लिए और भी कई तरीके इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन यहाँ सीखने वाली जो बात है वो ये blending है। तो blending करना है तो मीडियम प्रेशर देना है और पंखों के उस हिस्से को पहले करिए जहाँ पर ज़्यादा डार्क है या ज़्यादा पेंसिल स्लाइड किया हुआ है, उस हिस्से इस हिस्से को पहले ब्लेंड करती है। और जहाँ पर जो खुला एरिया है, जैसे कि वाइटनेस है, जहाँ पेंसिल ज़्यादा नहीं चलाया है, वहाँ पर बहुत ही लाइट प्रेशर देते हुए blending करना है। जैसे जैसे आप blending पूरा करेंगे तो ये मछली एक रियलिटी रूप में निखार आता रहेगा। आप देख सकते हैं इसमें आप ज़्यादा कोई बड़े मटेरियल या ज़्यादा मोटे तौर पर ज़्यादा बहुत सारे टिप्स यूज़ नहीं किए थे, सिर्फ पेंसिल चलाया और पेपर स्टम्प से blending कर रहा हूँ। फिर भी ये इस इतना रियलिटी रूप में आ गया है। और अच्छे से रियलिटी रूप देने के लिए लास्ट में इसका शेडो बना देते हैं। मछली का शेडो बनाने के लिए कॉटन का ऐसा ब्रश बना करके इसकी छाया बना देते हैं तो एक मछली बन जाती है। इस तरह से मछली बनाकर या कोई भी आइटम बनाकर pencil practice किया जा सकता है। नए लोगों के लिए काफ़ी बेटर आइडिया है। सीधे तौर पर कागज़ पर आड़ी टेढ़ी लाइन खींचकर pencil practice न करके कुछ भी आइटम बनाना चाहिए। तो ये बहुत ही सुंदर मछली बनकर तैयार हो गई है। आप कमेंट करके बताइए कि ये मछली बनाना कैसा रहा। पेंसिल ड्राइंग सीखने के लिए मछली बनाकर shading blending सीखने का आइडिया कैसा रहा, ये कमेंट करके बताइए। वीडियो को लाइक करने के साथ में चैनल को subscribe ज़रूर कीजिए। आपने वीडियो देखा इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।